हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबके अपने YouTube channel ranker study centre में। तो दोस्तों मैं हूं प्रदीप। तो बिहार बोर्ड की ओर से इंटरनेट पे जो official model paper जारी हुआ है ना, तो वहीं से हम मैथमेटिक्स का गणित का official model paper डाउनलोड किए हैं। इस मॉडल पेपर में ये जितना ऑब्जेक्टिव प्रश्न ये दिया गया है ना, ये सभी ऑब्जेक्टिव प्रश्न का सोल्यूशन बेहतरीन बेहतरीन ट्रिक से और बेहतरीन बेहतरीन कॉन्सेप्ट से ये सभी ऑब्जेक्टिव प्रश्न का सोल्यूशन आपको करा देते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए एक नंबर प्रश्न देखिए, इसे कैसे बनाइएगा, यानी ऊपर वाले ऊपर से गुना कर लीजिए, नीचे वाले नीचे से गुना कर लीजिए। यानी कहने का मतलब क्या है कि बारी बारी से इस सब का अवकलन कर लीजिएगा तो इसका आंसर आपको निकल के चलेगा। लेकिन कैसे, तो देखिए कैसे कीजिएगा। ये डी एक ऊपर वाले ऊपर, यानी डी से ऊपर में गुना कर लीजिए, डी एक्स से नीचे से गुना कर लीजिए। तो यहाँ पे ये डी एक्स हो जाएगा और माइनस ये डी, ये साइन एक्स और बाटा ये डी एक्स हो जाएगा। यही ना होगा, कहिएगा कि हाँ यही होगा। तो देखिए ये x, ये x कट गया, इसका आंसर एक हो गया। ये काटा नहीं जाता है, ध्यान रखिएगा, ये काटा नहीं जाता है। आपको बताने के लिए आपको ज्यादा देर तक इसका, यानी इसका सूत्र होता है, इसका माने होता है एक होता है। dx बटा dx का माने होता है एक, लेकिन ऐसे आप याद रखिएगा ऊपर x है नीचे x है, बाटा में है, कट गया, इसका आंसर एक हुआ, लेकिन काटा नहीं जाता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसका माने होता है एक होता है, तो इसका मान एक हो गया और माइनस, अगर यहीं पे y बटा y रहे फिर भी उसका मान एक हो जाएगा। कैसे, y यानी डी वाई बटा डी वाई रहे तो इसका भी मान एक हो जाएगा। ऐसे आप याद रखिएगा कि ऊपर y है नीचे y है, कट गया, इसका आंसर एक हो गया, लेकिन काटा नहीं जाता है। आपको याद, यानी आपको मान याद रहे इसलिए आपको बता रहे हैं, ठीक है। चलिए इसका माने होता है एक, यानी इसका सूत्र होता है एक, तो इसका सूत्र हो गया एक। साइन का अवकलन कितना होता है, साइन सीधा साधा कॉस कमीना, यानी साइन सीधा साधा कमीना में बदल गया, यानी कॉस कमीना, तो ये कॉस एक्स हो जाएगा। तो इसका अवकलन क्या हो गया, वन माइनस कॉस एक्स, यानी इसका अवकलन ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा, ठीक है। यानी एक नंबर प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, वन माइनस कॉस एक्स हो जाएगा। यानी कुछ नहीं करना है, सबको बारी बारी से अवकलन कर दीजिएगा, इसका आंसर आपको निकल के चलेगा। चलिए दूसरा नंबर प्रश्न देखिए, दूसरा नंबर प्रश्न है कि अवकल समीकरण इतना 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 का समाकलन गुणक है। तो देखिए इस साल भी आपके फाइनल बोर्ड एग्जाम में इस प्रकार का एक समाकलन गुणक का प्रश्न आपको देखने को मिलेगा। लेकिन इस प्रकार का जब भी प्रश्न आपको दिया जाएगा ना, तो कैसे बनाइएगा, बेहतरीन तरीका आपको सिखाते हैं। देखिए कुछ नहीं करना है, जब भी आपको समाकलन गुणक पूछेगा ना तो हमेशा ई लीजिएगा और ई के पावर में, ई के पावर में यहाँ पे इंटीग्रेशन का चिन्ह दीजिएगा। ये साफ से याद रखिएगा कि ये समाकलन का चिन्ह है, यानी ऊपर है ई हमेशा लीजिएगा, ई के पावर में और y के साथ जो भी फलन लगा रहेगा, जो भी यहाँ पे आप फंक्शन रहेगा y के साथ देखिएगा, हमेशा y के साथ जो भी फलन, यानी इंग्लिश में फलन का, इंग्लिश में फंक्शन कहते हैं, हिंदी में फलन कहते हैं, ठीक है, यानी जो भी फलन लगा रहेगा और जो भी फंक्शन y के साथ लगा रहेगा, ई लीजिएगा इसके पावर में, यानी y के साथ जो भी फलन या जो भी फंक्शन लगा रहेगा या कांस्टेंट लगा रहेगा उसका अवकलन कर दीजिएगा, इसका आंसर आपको निकल के चलेगा, समाकलन और गुणक निकल के चलेगा। तो कैसे, तो देखिए ऐसे ई लीजिए और यहाँ पे y के साथ क्या लगा है, तो माइनस कॉट एक्स लगा है, तो माइनस को यहाँ पे बाहर कर लीजिए और ये कॉट एक्स का आप इंटीग्रेशन कर लीजिए, यहाँ पे dx कर लीजिए, यहाँ पे ऐसे कर लीजिए, तो देखिए e के पावर e, e ऐसे ही हो जाएगा, ठीक है। आ, यहाँ पे कॉट x dx का इंटीग्रेशन कितना होता है, समाकलन कितना होता है, लॉग मॉड साइन एक्स होता है, यही ना होता है, कहिएगा कि हाँ साइन एक्स होता है, वो सी चाहे के जोड़ा जाता है, लेकिन अभी मत आप जोड़िए, ठीक है। और यहाँ पे पहले से माइनस है तो यहाँ पे माइनस हो ही करेगा, यहाँ पे माइनस नहीं होगा, कहिएगा कि हाँ। यहाँ पे ये मॉड दे भी सकते हैं, लॉग साइन एक्स भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे मॉड दे भी सकते हैं, नहीं भी दे सकते हैं। तो देखिए जब भी ई के पावर लॉग साइन एक्स जब भी इस फॉर्म में आ जाता है ना मान, तो यहाँ पे कुछ नहीं है तो क्या छुपा हुआ है, एक छुपा हुआ है ना, तो माइनस एक हो गया, ठीक है। तो ये लॉग के बगल में इधर वाले मान ये साइन के पावर में चलाता है, ठीक है। तो ये जब भी ऐसा मान होता है तो इसके साइन यहाँ पे जो भी मान रहता है इसके कोणांक के इसके पावर में चलाता है, तो ये कितना हो जाएगा, ये साइन के पावर में यानी ऊपर आ जाएगा तो ये माइनस एक्स हो जाएगा, ठीक है। साइन माइनस एक एक्स हो जाएगा, जो हम लोग पढ़ेंगे साइन इनवर्स एक्स ऐसे पढ़ेंगे, ठीक है। यही इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा, लेकिन इस प्रकार तो दिया ही नहीं है। तो देखिए साइन इनवर्स एक्स को हम वन बटा साइन ऐसे लिख सकते हैं, वन बटा साइन एक्स लिख सकते हैं, और इसका सूत्र होता है कोसेक एक्स होता है, जो ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। कहिएगा कि भैया नहीं बुझाया, गिजिर मिजिर हो गया, तो देखिए एक बार और आपको बतलाते हैं। ई लीजिएगा और y के साथ जो भी लगा रहेगा मान, यानी जो भी फलन रहेगा या फंक्शन रहे या कोई कांस्टेंट कोई मान रहे, ठीक है, तो उसको अवकलन कर दीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए ई लीजिए और माइनस ये कॉट एक्स का क्या होगा, लॉग मॉड साइन एक्स हो जाएगा, कहिएगा कि हाँ हो जाएगा। तो यहाँ पे कुछ नहीं है तो एक छुपा हुआ है ना, तो इसके पावर में ये लॉग एक्स के गुणांक में ये कोण में जो मान रहता है ना उसके पावर में यहाँ पे ले लीजिए, तो यहाँ पे ये हो जाएगा साइन इनवर्स एक्स हो जाएगा, जो साइन इनवर्स एक्स का मान होता है ये, इसको ये साइन इनवर्स एक्स को हम ऐसे लिख सकते हैं वन बटा साइन एक्स ऐसे हम लिख सकते हैं। कहिएगा कि हाँ ये साइन इनवर्स में है, इनवर्स का मतलब क्या है, ये फिर ऊपर जाएगा, ये तो ये माइनस का रूप धलेगा, ये फिर साइन इनवर्स के रूप में चल जाएगा, हो जाएगा ना। कहिएगा कि हाँ अब बुझा रहा है, तो इसका मान होता है कॉसेक, कॉसेक एक्स होता है, ठीक है, जो ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। कहिएगा कॉसेक एक्स कैसे होता है इसका मान, तो देखिए ना मेरे भाई, टेंथ में आप किसी से पढ़े होंगे, याद कीजिए टेंथ में, टेंथ वाला बात कि sine theta into cosec theta बराबर क्या होता है, एक होता है ना। तो अगर हम कॉसेक एक, ये कॉसेक थीटा को धो लेते हैं, इसको तोप लेते हैं, तो ये गुना में है, इधर आएगा तो ये भाग में नहीं चलाएगा, यहाँ पे साइन थीटा नहीं हो जाएगा, तो इतना ही ना था, इतना बराबर ये नहीं हो जाएगा। चलिए बिल्कुल ही आपको बुझा गया होगा, ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। जब भी आपको समाकलन गुणक गुणक पूछे तो ई लीजिएगा और वाई के साथ जो भी फंक्शन या फलन लगा रहेगा उसका यहाँ पे इंटीग्रेशन कर दीजिएगा, इसका आंसर आपको निकल के चलेगा। चलिए थोड़ा सा समय ले लिए लेकिन आपको समझा दिए, बतला दिए। तीसरा का नंबर प्रश्न देखिए, कुछ नहीं करना है, बहुत सिंपल है, गुना कर देना है। देखिए तो तीन दूना छह हो जाएगा, ये आई वेक्टर और क्रॉस, ये यानी क्रॉस भी बोल सकते हैं, गुना भी बोल सकते हैं, यहाँ पे ये के वेक्टर हो जाएगा प्लस और तीन तीन आई नौ हो जाएगा, नौ जे वेक्टर और ये क्रॉस के वेक्टर हो जाएगा, यही ना होगा। तो देखिए आई वेक्टर यहाँ पे एक, जब आप सबको सदिश चैप्टर पढ़ा रहे थे, एक ट्रिक आप सबको सिखाए थे ना, यहाँ पे लिखिएगा आई और यहाँ पे लिखिएगा जे और यहाँ पे लिखिएगा के। लिखने के बाद देखिए अगर ये घड़ी के दिशा में चलेगा तो उसके लिए प्लस, अगर घड़ी के विपरीत दिशा में चलेगा तो उसके लिए माइनस का चिन्ह दिया जाता है। ये सब आपको बतलाए थे ना। देखिए यहाँ पे आई है, के है, आई है और के है, तो उल्टा चला यानी घड़ी के विपरीत दिशा में चला, एंटी क्लॉकवाइज चला, तो ये आई है के है तो दे दिया, तो बचा कौन, ये जे हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे क्या होगा छह आ जे हो जाएगा, लेकिन ये उल्टा चला है, उल्टा के लिए माइनस का चिन्ह, फिर यहाँ पे प्लस का चिन्ह है तो प्लस जे है के है, जे है के है, तो बचा कौन आई, तो यहाँ पे नाइन आई हो जाएगा। आप वेक्टर का चिन्ह देना चाहते हैं ऊपर ये तीर जैसा चिन्ह को वेक्टर कहते हैं, दे दीजिए, यही इसका आंसर हो जाएगा। लेकिन देखिए पहले प्लस को किया है लेकिन बाद में माइनस को किया है, तो पहले आप नाइन आई लिख लीजिए, अब माइनस यहाँ पे छः जे लिख लीजिए, जो ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा नाइन आई और माइनस छः जे हो जाएगा, जो ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। कुछ नहीं करना है मेरे भाई, सब में गुना कर दीजिएगा, यहाँ पे आंख मूंद के आई जे के बनाइएगा, घड़ी के दिशा में चलेगा, घड़ी ऐसा ही ना चलता है, तो उसके लिए प्लस का चिन्ह, अगर उल्टा चलेगा तो उसके लिए माइनस का चिन्ह। चलिए बेहतरीन बेहतरीन आप सबको ट्रिक सिखाने वाले हैं, जो पचास को जितना भी आपके बोर्ड एग्जाम में ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछा जाए, सभी ऑब्जेक्टिव प्रश्न को बहुत ही इजीली तरीका से आप बनाकर आइएगा। अगर इस चैनल के साथ अगर आप जुड़े रहते हैं तब देखिए कुछ नहीं करना है, मापांक निकाल देना है, तीन का स्क्वायर तीन तीन नौ, और यहाँ पे देखिए ये माइनस पाँच का स्क्वायर, माइनस पाँच का स्क्वायर कहने का मतलब कि पाँच को दो बार ऐसे गुना कीजिए, माइनस पाँच गुने माइनस पाँच, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस पाँच पाँच ये क्या हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। तो ये कुछ नहीं करना है, ये सब आई जे के के साथ जो मान लगा है ना उस सब का स्क्वायर कर दीजिए और रूट चढ़ा दीजिएगा, उसका आंसर निकल के आ जाएगा। तीन का स्क्वायर नौ, माइनस पाँच का स्क्वायर पाँच पाँच पच्चीस, चार का स्क्वायर चार चौका सोलह, बस ये रूट चढ़ा दीजिए, बस इसका आंसर आपको निकल के चलेगा। अब जोड़िए ये सबको, नौ छः पंद्रह पंद्रह पाँच बीस के जीरो हासिल दो दो एक तीन आ तीन दो पाँच पचास आ गया, और रूट पचास हो गया, यही इसका आंसर हो जाएगा। लेकिन रूट पचास ऐसे नहीं दिया है, तो रूट पचास को हम लोग ऐसे पचास को ऐसे तोड़ सकते हैं, ये पच्चीस हो जाएगा, ये पाँच से काट लीजिए, पाँच पच्चीस पच्चीस हो जाएगा, तो ये पाँच दो को मिल गया तो एगो बाहर आ जाएगा, एगो भीतर, दो भीतर चल जाएगा, ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। ये सब का स्क्वायर कर दीजिएगा, इसका आंसर निकल के चलेगा, ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। देखिए पांचवा नंबर प्रश्न है कि अवकल समीकरण इतना इतना, यानी अवकल समीकरण इतना इतना का हल कुछ नहीं करना है। यहाँ पे देखिए बहुत सिंपल प्रश्न है, यहाँ पे देखिए टू एक्स यहाँ पे डी एक्स है ना, ये प्लस में है, इधर आएगा तो ये माइनस में हो जाएगा ना, तो यहाँ पे माइनस थ्री और वाई स्क्वायर ये डी वाई हो जाएगा ना। अब दोनों तरफ यहाँ पे लिखेगा, दोनों तरफ इंटीग्रेशन करने पे, तो यहाँ पे इंटीग्रेशन का चिन्ह ऐसे लगा दीजिए, तो यह टू बाहर आ जाएगा, तो ये दो बाहर आ गया, तो इसका सूत्र होता है यहाँ पे कुछ नहीं तो एक छुपा हुआ है, एक ऊपर जोड़ दीजिए, उसी से नीचे भाग दे दीजिए बराबर, ये तीन माइनस तीन को बाहर कर लीजिए, कांस्टेंट है यानी वाई के गुणांक है, गुना में है जो, इसे बाहर कर लीजिए, ये क्या हो जाएगा, इसमें एगो जोड़ दीजिए, उसी से नीचे भाग दे दीजिए, तो ये तीन तीन कट गया, ये दो दो कट गया, तो बचेगा कितना, एक्स स्क्वायर, और यहाँ पर ऊपर हम लिखते हैं यहाँ पे एक्स स्क्वायर ये हुआ और बराबर यहाँ पे, यहाँ पे वाई, यहाँ पे ये कट गया तो ये माइनस यहाँ पे बचा माइनस वाई आ क्यू एगो सी चाहे के यहाँ पे जोड़ा जाता है, ठीक है, एक कांस्टेंट है यहाँ पे जोड़ा जाता है, जोड़ लीजिए, तो यहाँ पे ये माइनस में है, इधर आएगा तो ये बराबर के इधर आएगा तो प्लस में हो जाएगा, तो ये प्लस में हो जाएगा और बराबर यहाँ पे के हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस और वाई क्यू अब बराबर के हो जाएगा, जो एक्स स्क्वायर और प्लस वाई क्यू बराबर के ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। ये प्लस में है, इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, दोनों तरफ इंटीग्रेशन कर दीजिएगा, हल कीजिएगा, इसका आंसर निकल के चलेगा। दो बार बात को रिपीट कर दे रहे हैं जो आपके दिमाग में पूरा सट जा रहा होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए कुछ नहीं करना है, अवकल समीकरण इतना इतना का हल, तो यहाँ पे देखिए ई के पावर एक्स इधर आइए बराबर के इधर है तो इधर कर लीजिए, माइनस में है इधर आएगा तो ये प्लस में हो जाएगा, तो ई के पावर वाई आ डी वाई भागा डी एक्स हो जाएगा। ये डी एक्स जो है ना इधर गुना में इधर ये बराबर के इधर आएगा तो ये गुना में हो जाएगा, तो ई के पावर ये हो जाएगा, ये डी एक्स हो जाएगा और बराबर ये ई के पावर माइनस वाई और डी एक्स ई के पावर वाई आ, ये इंटू डी एक्स हो जाएगा। अब दोनों तरफ अवकलन कर लीजिए, इसका आंसर आपको निकल के चलेगा, ई के पावर का ई के पावर एक्स से हो जाएगा और बराबर ये ई के पावर माइनस एक्स का ई के पावर ई के पावर भले सॉरी मेरे भाई ई के पावर वाई का ई के पावर और वाई हो जाएगा, लेकिन ये वाई के साथ क्या लगा हुआ है, एक छुपा हुआ है ना, तो माइनस एक से गुना कर लीजिए, एगो सी चाहे के जोड़ दीजिए, और जोड़ने के बाद इधर जब ये आएगा तो ये थोड़ा भर जा रहा है मेरे भाई, ये बोर्ड रहता ना तो बेहतरीन तरीके से आपको समझाते। देखिए ई के पावर एक्स, लेकिन फिर भी आपको बुझा रहा होगा, ठीक है, ये बराबर के इधर में आएगा तो ये माइनस में हो, ये माइनस में है, इधर आएगा तो ये प्लस में हो जाएगा, ई के पावर माइनस वाई और प्लस के, यही इसका आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर इसका भी सी हो जाएगा, ठीक है। कुछ नहीं करना है, ये माइनस में है, इधर आएगा तो प्लस में हो जाएगा, दोनों तरफ इंटीग्रेशन कर लीजिएगा, इसका आंसर आपको निकल के चला आएगा। चलिए यहाँ पे ऑप्शन इसका ऑप्शन सी ए हो जाएगा। चलिए यहाँ पे देखिए सात नंबर प्रश्न को बताइए ना, चिचिया चिचिया के ट्रिक आप सबको सिखाए थे कैसे बनाना है। ये उनचास है तो उनचास साइन सीधा साधा व्यक्ति कमीना में बदल गया, साइन सीधा साधा व्यक्ति कमीना में बदल गया यानी कॉस में बदल गया, तो साइन एक्स का अवकलन क्या होता है सीधा बताइए ना, कॉस एक्स होता है, जो एक्स का मान एक्स बटा सात है तो सात लिख लीजिए। अब जब भी ये ये देखिए इसका कौन भाग में है, जब भी आपको कांस्टेंट के रूप में रहता है ना तो क्या करते हैं कि यहाँ पे कुछ नहीं तो एक छुपा हुआ है, अवकलन में रहेगा तो आगे गुना कर लीजिएगा, और समाकलन में रहेगा उससे भाग दे दिया जाता है, ठीक है। तो सात सत्ते ये उनचास हो जाएगा, सात और कॉस यहाँ पे एक्स बटा यहाँ पे सेवन, यही इसका आंसर हो जाएगा, जो देख लीजिएगा, हाँ ऑप्शन, ऑप्शन सी में दिया है, ठीक है। चलिए बिल्कुल ये तो बहुत ही इजी प्रश्न था, ठीक है, यह बिल्कुल आपको बुझा गया होगा। देखिए आठ नंबर प्रश्न देखिए, बारी बारी से अवकलन कर दीजिएगा, इसका आंसर निकल के चलेगा। कॉस का क्या होता है, माइनस साइन एक्स होता है, तो ये साइन एक्स हो जाएगा। साइन टू एक्स का क्या होता है, साइन एक्स का माइनस और कॉस एक्स हो जाएगा, कॉस एक्स हो गया, लेकिन ये एक्स के साथ क्या लगा है, दो गुणांक है तो दो से गुना कर लीजिए, यही इसका आंसर हो जाएगा। और क्या होगा यहाँ पे, ये minus sine x plus two cos two x, यही इसका आंसर है। साइन का अवकलन माइनस कॉस एक्स और साइन टू एक्स का यहाँ पे ये प्लस का चिन्ह है तो प्लस, और साइन का अवकलन कॉस एक्स तो कॉस एक्स हो गया, ये दो गुणांक में है तो दो से गुना कर लीजिए, यही इसका आंसर हो जाएगा। Minus sine x plus two cos और टू एक्स, यहाँ पे देखिए इसका आंसर, इसका आंसर माइनस साइन एक्स माइनस यहाँ पे ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा, minus sine x plus two cos two x हो जाएगा, क्योंकि साइन का माइनस कॉस एक्स, ये साइन टू एक्स का कॉस एक्स और ये दो है जो ये बाहर चलाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। चलिए नौ नंबर प्रश्न देखिए, बारी बारी से गुण इसका कर लीजिएगा, इसका आंसर आपको निकल के चलेगा। यानी देखिए माइनस है तो कॉस एक्स का ये प्लस हो जाएगा, यानी यहाँ पे इसे कट करना पड़ेगा। देखिए माइनस कॉस एक्स का अवकलन यानी कॉस का अवकलन कितना होता है, माइनस साइन एक्स होता है, तो ये प्लस साइन एक्स हो जाएगा।
और वन बटा तीन ई के पावर एक्स का ई के पावर एक्स से हो जाएगा, और जो एक्स के साथ क्या लगा है तीन, तो तीन से गुना कर लीजिए तो ये तीन तीन कट जाएगा, तो बचेगा कितना साइन एक्स प्लस ई के पावर और थ्री एक्स, यही इसका आंसर हो जाएगा जो ऑप्शन बी में दिया है। चलिए दो बार अवकलन कर लेना है इसका, तो ई के पावर टू एक्स का ई के पावर टू एक्स हो जाएगा, दो के साथ में जो लगा है गुणांक इसे बाहर कर लीजिए, फिर इसका अवकलन कीजिएगा तो ये दो हो जाएगा, ई के पावर टू एक्स का टू एक्स हो जाएगा, ठीक है। ये दो के साथ जो लगा है, ये एक्स के साथ जो गुणांक है यानी जो कांस्टेंट है इसे बाहर कीजिए तो दो हो जाएगा, दो दूना चार ई के पावर टू एक्स हो जाएगा, जो ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। चलिए ये देखिए ग्यारह नंबर प्रश्न देखिए, इसमें से देखिए हम तीन कॉमन निकाल सकते हैं। जब इसमें से हम तीन कॉमन निकालेंगे मेरे भाई तो ये देखिए ऐसे हो जाएगा, ये डी यहाँ पे ये ऐसे हो जाएगा। तीन जब हम कॉमन निकालें यहाँ पर से, इसमें से जब हम तीन ऐसे कॉमन निकालेंगे तो देखिए ये हो जाएगा यहाँ पे साइन स्क्वायर एक्स प्लस और कॉस स्क्वायर एक्स, अब बटा यहाँ पे डी एक्स हो जाएगा, यही ना होगा। फिर तीन से गुना करेंगे तो वैसा ही हो जाएगा, और यहाँ पे वर्का ब्रैकेट ऐसे दे दीजिए। देखिए sine square theta plus cos square theta का मान एक होता है, ये तो सूत्र पर आ गया मेरे भाई, तो ये इसका तो मान एक हो गया। तो अभी यहाँ पे एक में तीन से गुना कीजिएगा तो तीन होगा, यहाँ पे ये कांस्टेंट आ गया, इसका आंसर जीरो। ये देखिए इसमें से तीन कॉमन निकाल लीजिएगा तो ये sine square theta plus cos square theta यानी sine square x plus cos square x का सूत्र होता है, इसका मान एक हो जाएगा। ये सब का मान एक हो जाएगा, ये तीन में एक से गुना कीजिएगा तो तीन हो जाएगा, तीन का यानी डी और थ्री एक्स बटा डी एक्स का अवकलन कीजिएगा तो ये तो कांस्टेंट है, ये तो जीरो हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। बुझा गया होगा, अब बड़ी सिंपल था मेरे भाई, हम सोचे कि बारह में बनेगा। यहाँ पे बारह नंबर प्रश्न देखिए, बारह नंबर प्रश्न इसे भी देखिए ऐसे कर सकते हैं, थ्री कॉस एक्स, ये देखिए सेक एक्स को वन बटा कॉस एक्स कर सकते हैं, कहिएगा कोना कैसे कर सकते हैं, तो देखिए ना मेरे भाई sec x into cos x, x बराबर एक होता है, तो ये सेक एक्स को यहाँ पे धो लेते हैं, तोप लेते हैं, तो ये इंटू में है गुना में है, इधर आएगा तो ये भाग में नहीं आ जाएगा। कहिएगा कि हाँ अब बुझाया कि ऐसे आ कर सकते हैं। तो देखिए इसे सबको हटाते हैं तो देखिए ये कॉस एक्स ये को कट गया तो बचेगा कितना, ये थ्री आ, ये थ्री में एक से गुना कीजिएगा तो ये थ्री होगा, ये बाटा में यहाँ पे नीचे और डी एक्स हो जाएगा, ठीक है। ये ये कट गया, कॉस एक्स कॉस एक्स कट गया तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, जीरो हुए होगा, ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा। चलिए रंग चेंज हो गया है ना, ये बेटर रंग है क्या कि यही ठीक है, चलिए यही ठीक है। बोले इसका आप अवकलन कर लीजिएगा कि नहीं, फोर कॉस एक्स का minus sine x minus sine x हो जाएगा, एक्स के साथ जो लगा है गुणांक, ये वन बटा फोर को आगे कर लीजिए तो ये चार चार कट जाएगा, तो साइन एक्स बटा फोर साइन एक्स बटा फोर साइन एक्स बटा ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए यानी देखिए चौदह नंबर प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। कैसे सी होगा, ये ट्रिक आप याद रखिएगा, लॉग के साथ जो भी रहेगा ना तो हमेशा इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी ए होगा, वन बटा एक से होगा। कहने का मतलब कैसे होगा, ट्रिक आप सबको सिखाए थे ना ऐसे प्रश्न को बनाने के लिए। देखिए और लॉग का क्या होता है, वन बटा एक्स होता है, जो वन बटा एक्स हो जाएगा, एक्स के साथ जो गुणांक लगा है उसको बाहर ऊपर कीजिएगा नहीं उससे गुना किया जाता है तो पांच पांच कट गया, तो यही ना होगा, वन बटा एक्स नहीं होगा, ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। देखिए फिर उसी तरह यह भी प्रश्न है, इसका भी आंसर आप नहीं बना लीजिएगा, इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी निकल के चलेगा। कैसे आएगा, तो वन बटा क्या होता है, वन लॉग एक्स का सूत्र क्या होता है, वन बटा एक्स होता है, तो वन बटा एक्स हो गया। और ये तीन से ऊपर किया जाता है गुना, ये एक्स स्क्वायर है तो ये टू एक्स हो जाएगा। तो देखिए ये तीन तीन कट गया तो बचेगा कितना ऊपर, टू एक्स बटा यहाँ पे एक्स स्क्वायर, तो ये एक्स एक्स एगो कट जाएगा तो ऊपर बचेगा टू और नीचे बचेगा एगो एक्स, तो यही इसका आंसर हो जाएगा। ये तो सूत्र पर है। चलिए सोलह देखिए, ये भी तो बहुत ही सिंपल है, वन बटा पाँच टेन का क्या हो जाएगा, सेक स्क्वायर एक्स हो जाएगा, और जो एक्स के साथ है जो लगा है गुणांक के कांस्टेंट है इसे बाहर कीजिए तो सेक स्क्वायर फाइव एक्स हो जाएगा, sec square five x option number इसका सी हो जाएगा। चलिए ये भी देखिए, ऐसे प्रश्न को बनाने के लिए ट्रिक नहीं सिखाए थे, कुछ नहीं करना है, यानी पहले ये y का अवकलन कीजिए, यहाँ पे y का कीजिएगा, y का मान जो क्या है b और साइन और थीटा है, तो ये क्या हो जाएगा साइन कॉस से कॉस थीटा हो जाएगा, y बराबर ये हो जाएगा, इसका अवकलन कीजिएगा तो बारी बारी से कर लीजिए, x का कीजिएगा तो x बराबर क्या हो जाएगा माइनस ए साइन थीटा हो जाएगा, यही ना होगा। तो dy भागा dx पूछा है ना, तो यहाँ पे बस ये मान रख लीजिए, इसका आंसर निकल, y का मान ये है, x ये x का मान ये है, तो ऐसे dy बटा यहाँ पे d थीटा बटा डी एक्स बटा डी थीटा लंबा चौड़ा बनता है, लेकिन आपको सीधा आपको बतलाते हैं कैसे बनाइएगा। देखिए इसका अवकलन कीजिए, इसका अवकलन कीजिए, तो इसका अवकलन कीजिएगा तो आपको निकल के आएगा b यहाँ पे अब b कॉस थीटा, अब हटा इसका कीजिएगा तो ये माइनस बाहर कर लीजिए, इसका कीजिएगा तो माइनस साइन और थीटा हो जाएगा। तो इसका देखिए ए हो जाएगा यहाँ पे, तो मैं यहाँ पे माइनस बी बटा ए, ये कॉस बटा यहाँ पे साइन, तो ये हो गया कॉट थीटा, तो ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। चलिए बिल्कुल ये आपको बुझा गया होगा। देखिए और यहाँ पे देखिए अठारह नंबर जो प्रश्न है ना, इससे भी आप ऐसे तूर लीजिएगा तो इसका आंसर आपको निकल के चलाएगा। और कॉस स्क्वायर थीटा वन बटा ये कॉसेक स्क्वायर थीटा हो जाएगा, इंटू ये डी थीटा हो जाएगा, यानी सेक स्क्वायर थीटा को वन बटा कॉसेक स्क्वायर थीटा ऐसे लिख सकते हैं। कहेगा कि हाँ ये कट गया तो एक का इंटीग्रेशन क्या होगा, एक्स होता है, यानी के हो जाएगा, एगो कांस्टेंट लगा लीजिए यहाँ पे, यानी वन का इंटीग्रेशन क्या होता है, एक्स होता है, या यहाँ पे थीटा है तो यहाँ पे थीटा हो जाएगा, थीटा प्लस एगो कांस्टेंट के चाहे सी जोड़ दीजिए, ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए इसको तुरिएगा तो नीचे चलेगा, बिल्कुल ही आपको बुझा गया होगा। देखिए और बोर्ड रहता ना तो और बेहतरीन तरीके से आपको बतलाते, फिर भी आपको बुझा रहा होगा, ठीक है, और गरीब यूट्यूबर है, ठीक है। <laughs> चलिए इसमें से देखिए साइन कॉमन आप निकाल लीजिएगा, तो इसमें से साइन कॉमन आप निकालिएगा, यहाँ पे इसमें से साइन थीटा कॉमन ऐसे निकाल लीजिए, तो ये बचेगा कितना, यहाँ पे साइन स्क्वायर और थीटा होगा और प्लस यहाँ पे कॉस स्क्वायर और थीटा हो जाएगा, यही ना बचेगा, यहाँ पे डी थीटा हो जाएगा, तो sine square theta plus cos square theta का मान वन, वन में कीजिएगा तो ये साइन <coughs> थीटा हो जाएगा, यहाँ पे डी थीटा हो जाएगा, तो साइन का इंटीग्रेशन कितना, सीधा साधा का व्यक्ति कमीना में बदल गया, तो माइनस कॉस थीटा प्लस एगो सी चाहे के, ऑप्शन देख लीजिएगा, ठीक है, यहाँ पे इसका आंसर साइन कमीना ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखिए 20 नंबर प्रश्न देखिए, ये इस प्रकार के प्रश्न को बनाने के लिए बोले ट्रिक सिखाए थे कि नहीं, नीचे वाले का अवकलन ऊपर है, ऑप्शन ए है, कहिएगा है नीचे वाले का अवकलन ऊपर कहाँ से है, तो देखिए ना मेरे भाई इसका अवकलन कीजिएगा तो ये टू एक्स नहीं आ जाएगा इसका, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा। ट्रिक सिखाए थे कि नहीं, बोलो ना मेरे भाई, इसका ट्रिक सिखाए थे कि नहीं। फिर इक्कीस नंबर वैसे ही नीचे वाले का अवकलन ऊपर है तो इसका आंसर लॉग लिया जाता है, ठीक है, और नीचे वाले को यहाँ पे ई, और ये इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। देखिए इसका फंडा क्या होता है कि देखिए नीचे वाले का अवकलन जब ऊपर मिल जाएगा तो लॉग लीजिएगा, और जिसका मिला है उसको यहाँ पे उठा के नीचे रख लिया जाता है। ट्रिक आप सबको बेहतरीन तरीका से सिखाए थे, सी चाहे के क्वेश्चन कोई जोड़ा जाता है, ठीक है। <coughs> चलिए 22 का आंसर तो कोई बता देगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। कैसे, तो कहिएगा देखिए तीन का मॉड ऐसे, जैसे कि देखिए ये आपको थोड़ा सा हैरान करेगा, कोई नहीं बताएगा, ऐसे आई हो जाएगा, और यहाँ पे देखिए हम प्लस यहाँ पे आई, यहाँ पे जे वेक्टर लिख लेते हैं, प्लस यहाँ पे जीरो के वेक्टर यहाँ पे लिख लेते हैं। तो इसका मापांक कैसे निकालते हैं, ये सब ए आई जे के के साथ जो लगा रहता है सबको स्क्वायर करके रूट में कर देते हैं, तो तीन माइनस तीन का स्क्वायर नौ हो जाएगा, और जीरो का जीरो हो जाएगा, जीरो का जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए रूट नौ का वर्गमूल कितना होगा, तीन ना होगा, तो ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा। देखिए वो बन गया। यहाँ पे देखिए तेईस नंबर जो प्रश्न है ना, सेक थीटा आई इंटू और टेन थीटा के सूत्र पर है, तो इसका सूत्र क्या होता है, tan theta into sec theta का सूत्र होता है सेक थीटा होता है, और सेक थीटा यानी टू हो जाएगा, और यहाँ पे दो जो है यहाँ पे तीन हो जाएगा, दूसरे यानी इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी ये तो सूत्र होता है मेरे भाई, इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। देखिए आठवां नंबर प्रश्न है कि इसका सूत्र आप जानते हैं ना कि ए के पावर एक्स, ए के power x into d x का सूत्र क्या होता है, ए के पावर एक्स इन बटा लॉग ए, यही ना सूत्र होता है। तो देखिए ए के पावर ए का मान, ए के पावर एक्स का मान यहाँ पे आठ के पावर एक्स है, अब बटा यहाँ पे लॉग ए, ए का मान आठ है तो यहाँ पे आठ हो जाएगा, यही इसका आंसर हो जाएगा। लेकिन ऐसे नहीं दिया है, तो देखिए आठ को हम ऐसे तोड़ सकते हैं, लॉग दो के पावर तीन ऐसे हम तोड़ सकते हैं, दो को आठ को दो को, यानी ये आठ को तीन बार गुना कीजिएगा दो, जैसे कि दो को दो के पावर तीन का मतलब क्या, आठ दो दूना चार, चार दूना आठ, तो ये जो लॉग में जो होता है ना ये आगे चलाता है, तो ये तीन आगे चलेगा तो ये हो जाएगा थ्री लॉग यहाँ पे टू हो जाएगा और बटा में आठ के पावर एक्स जो ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा, ठीक है। यानी और चौबीस नंबर प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। देखिए पच्चीस नंबर प्रश्न देखिए, इसमें से भी आप कॉस कॉमन निकाल लीजिएगा तो ये कॉमन ये कॉमन निकल गया, तो cos square x minus cot square x का मान एक होता है और कॉस बचा, और कॉस का अवकलन कर दीजिएगा तो माइनस साइन हो जाएगा। चलिए यहाँ पे देखिए 26 नंबर प्रश्न देखिए, इतना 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 बराबर, तो देखिए कुछ नहीं करना है, दोनों तरफ अवकलन कर, यहाँ पे दोनों तरफ आप इंटीग्रेशन कर दीजिए, नहीं नहीं यहाँ पे इंटीग्रेशन मत कीजिए, यानी dy बटा dy बटा डी एक्स पूछा है ना तो अवकलन कर दीजिए यहाँ पे, तो dy बटा यहाँ पे dx हो जाएगा और बराबर ये साइन एक्स का अवकलन कितना होता है वन बटा साइन इनवर्स एक्स, सॉरी मेरे भाई साइन इनवर्स एक्स का अवकलन कितना, ये अवकलन कितना होता है वन बटा root under one minus x square होता है ना, तो ये बराबर के इधर ये है, तो इधर आएगा तो देखिए ये डी वाई बटा डी एक्स हो जाएगा ना, अब बराबर के इधर आएगा तो ये माइनस में हो जाएगा और बराबर यहाँ पे वन बटा root under one minus x square होगा, ये बराबर जीरो हो जाएगा, इतना बराबर तो जीरो होगा होगा, यानी पूछ रहा है कि इतना बराबर क्या होगा, तो जीरो ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। चलिए बोलिए ये ट्रिक आपको सिखाए थे कि नहीं कि यहाँ पे देखिए सांप जैसा चिन्ह रहेगा और ये सांप से याद रखिएगा कि ये समाकलन के प्रश्न है, तो ई के पावर में ई के पावर एक्स रहे और जो भी फंक्शन रहे तो देखिएगा अवकलन आप खोजिएगा किसी ना किसी एक फंक्शन का, किसी ना किसी एक फलन का अवकलन दिया रहेगा। तो टेन का अवकलन क्या होता है, सेक स्क्वायर एक्स होता है, तो ई के पावर एक्स लीजिएगा, जिसका किए हैं तो टेन का किया है तो ये ना आया है तो टेन जिसको किया है उसको उठा कर रख लीजिए, एगो सी चाहे के जोड़ दीजिएगा, इसका आंसर निकल के चलाएगा। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर इसका ई के power x into tan x option number इसका सी हो जाएगा। बुझाया कि नहीं।
अब देखिए ई के power x log log x का वन बटा एक्स होता है तो इसका अवकलन यहाँ पे दिया गया है, तो ई के पावर लीजिए और यहाँ पे लॉग एक्स लीजिए, एगो सी चाहे के दोनों में से कोई कांस्टेंट का काम करता है ले लीजिए, यही इसका आंसर हो जाएगा। जो इसका आंसर ई के पावर एक्स ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। बुझा गया ना। चलिए यहाँ पर भी देखिए इसका भी आंसर ऑप्शन नंबर ऑप्शन बी हो जाएगा। चलिए देखिए ये इसका अवकलन यहाँ पे दिया गया है, समाकलन के प्रश्न है लेकिन अवकलन खोजिएगा तो ई के इसका अवकलन यहाँ पे दिया गया है तो ई के पावर एक्स ले लीजिए यहाँ पे और टेन इनवर्स एक्स एगो सी चाहे के ले लीजिए, यही इसका आंसर हो जाएगा, जो ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा। यहाँ पे देखिए इकतीस नंबर प्रश्न देखिए, इकतीस नंबर कुछ नहीं करना है, ऊपर वाले लिमिट तीन है और नीचे वाले दो है। एक्स के पावर में जब भी इस प्रकार का प्रश्न मिलेगा तो सबसे पहले लिमिट को ऊपर ऊपर वाले लिमिट को लीजिएगा, फिर नीचे वाले लिमिट को लीजिएगा। नीचे एक्स स्क्वायर है तो इसके पावर में एगो जोड़ दीजिएगा तो दो गो है तो जोड़िएगा तो तीन गो हो जाएगा, यहाँ पर भी तीन लिखिएगा, ऊपर जो लिखे हैं नीचे भी वही वही चीज लिखेगा और यहाँ पे दीजिएगा माइनस का तीन, माइनस यहाँ पे नीचे तीन से भाग दीजिएगा। तीन के पावर तीन का मतलब क्या होता है, तीन तिहाई नौ, नौ तिहाई सत्ताईस होता है, सत्ताईस हो जाएगा और माइनस और दो के पावर तीन का मतलब क्या होता है, दो दूना चार, चार दूना आठ हो जाएगा, बट्टा यहाँ पे तीन हो जाएगा। सत्ताईस में से आठ घटाइएगा तो कितना होगा, उन्नीस बट्टा और तीन, ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। चलिए यहाँ पे देखिए बत्तीस नंबर प्रश्न देखिए, इस प्रकार का भी एक प्रश्न आप लिख कर रख लीजिए, आपके फाइनल बोर्ड एग्जाम में भी पूछा जाएगा। देखिए सीधा देखिएगा कि एगो लिमिट एगो लिमिट एगो माइनस में होगा एगो प्लस में होगा, और ये जो फलन जो रहेगा ना, ये फलन ये साइन भी हो सकता है, ये साइन के पावर में देखिएगा साइन के ये जो पावर रहेगा वो विषम संख्या होना चाहिए, विषम के मतलब कि ओड होना चाहिए, फुट होना चाहिए। साइन भी हो सकता है और यहाँ पे टेन भी हो सकता है साइन के बदले, एक्स भी हो सकता है, और उसके पावर में देखिएगा हमेशा विषम संख्या होना चाहिए, सम नहीं मेरे भाई, सम का दूसरा रूल काम करता है, ठीक है। यहाँ पे विषम संख्या देखिएगा, जो फुट हो पंद्रह फुट हो ना, फुट है ना, तो इस प्रकार के प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, जीरो होता है। इस प्रकार के प्रश्न को बनाने के लिए बेहतरीन बेहतरीन पहले ट्रिक आप सबको सिखाए थे। कहने का मतलब कि ये देखिए ये ओड, ये माइनस से प्लस है और ये साइन है, और साइन के पावर में यह जो विषम संख्या है ये विषम है, ठीक है, और ये साइन के बदले में टेन भी हो सकता है, एक्स भी हो सकता है, विषम संख्या रहेगा और विषम मान रहेगा तो ये इस प्रकार के प्रश्न का आंसर जीरो होता है। चलिए थोड़ा सा तबीयत भी डाउन है इसलिए यहाँ पे देखिए माइनस से माइनस से प्लस है ना, माइनस एक से प्लस है और यहाँ पे विषम संख्या है, साइन के पावर में पाँच है, जो पाँच क्या है विषम है, आपको यह कॉस के पावर तो चार विषम नहीं है, तो इस प्रकार के केस में निन्यानवे परसेंट प्रश्न का आंसर जीरो हो जाता है, ठीक है। इसका आंसर जीरो की ओर जाइएगा। अगर यहाँ पे विषम भी कोई आ गया ना तो इसका आंसर एगो सम हो गया, यहाँ पे एगो विषम हो गया, एगो सम हो गया ना, और यहाँ पे लिमिट <coughs> माइनस से प्लस रहेगा, इस प्रकार के प्रश्न का आंसर आज जीरो होता है। चलिए यहाँ पे ज़्यादा आपको नहीं बता पाएंगे मेरे भाई, <coughs> थोड़ा सा खांसी आने लगा, कुछ नहीं करना है इसको, इसे भी हल कर लीजिएगा, इसका आंसर आपको निकल के चल आएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। कैसे, तो ई के पावर एक्स का ई के पावर एक्स से होगा, तो ई के पावर एक्स का मान ई के पावर ए, यानी इसका अवकलन कीजिएगा तो उतना ही होगा, ई के पावर एक्स से होगा, और ये एक्स के साथ जो गुणांक लगा है ना इसे आप कीजिएगा, या ये समाकलन क्या है तो इसे कीजिएगा, माइन कुछ नहीं है तो एक छुपा हुआ है ना माइनस एक से अब भाग कीजिएगा तो ये कितना हो जाएगा माइनस ई के पावर यहाँ पे एक्स हो जाएगा, और ये वन से तीन तक इसका लिमिट है। अब एक्स का स्थान पे तीन रखिएगा, एक रखिएगा, इसका आंसर बी निकल के चलेगा। ठीक है, जल्द जल्द आपको बतलाते हैं, थोड़ा सा खांसी आने लगा। यहाँ पे जीरो से पाई बटा टू है, यहाँ पे टेन के जगह पर अगर कॉट भी रहेगा तो इस प्रकार के प्रश्न को भी पाँच नंबर वाला प्रश्न है, जीरो होता है, याद रखिएगा, <coughs> ऑप्शन ए हो जाएगा। छत्तीस नंबर ये सूत्र है टेन इनवर्स एक्स हो जाएगा, जो इसका लिमिट वन से तीन है ना, वन से रूट तीन है, यहाँ पे देखिए वन से रूट तीन है, तो पहले आप यहाँ पे टेन इनवर्स रूट टी ए तीन और फिर ये एक्स के स्थान पे ऊपर वाला लिमिट, फिर एक्स के स्थान पे नीचे वाला लिमिट। ये अब टेन में देखिएगा रूट किसका मान है, ये रूट तीन होता है तो ये साठ का मान होता है, जो पाई बटा तीन लिख सकते हैं, ये पाई बटा फोर लिख सकते हैं, ऑप्शन डी हो जाएगा। इसे हल कर लीजिएगा, यानी इस सूत्र <laughs> इसका सूत्र लगा के ऊपर से नीचे लिमिट रखिएगा, हल कर लीजिएगा, आंसर निकल के चलेगा। ये भी सूत्र है मेरे भाई, ये इसका सूत्र होता है देखिए जीरो से पाई यहाँ पे जीरो से यहाँ पे टू बटा तीन है और डी एक्स है, और यहाँ पे दो को ऐसे लिख सकते हैं और प्लस तीन एक्स इंटू एक्स स्क्वायर ऐसे लिख सकते हैं, कहिए कि हाँ लिख सकते हैं, तो इसका सूत्र होता है इसका वन बटा ए और ये होता है टेन इनवर्स एक्स बटा ए होता है, जो एक्स का मान इसमें रख लीजिएगा, इसका आंसर निकल के चलेगा, यानी सैंतीस का ऑप्शन सी नंबर आएगा। ठीक है, खांसी आने लगा मेरे भाई ना, तो सबका सोल्यूशन कराते। अड़तीस नंबर प्रश्न देखिए, इतना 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 को ये देखिए थोड़ा सा कुछ नहीं है यहाँ पे, ये सूत्र पर चलाएगा, tan inverse x minus tan inverse y के सूत्र पर ये चलाएगा, यानी देखिए इसे हम ऐसे लिख सकते हैं, छोड़ दे के अगला वीडियो में आपको करा देंगे। यहाँ पे जैसे कि देखिए tan inverse two x minus one को हम ऐसे लिख सकते हैं, जैसे कि देखिए x minus one minus x ऐसे लिख सकते हैं, जो एक्स का मान ये हो जाएगा वाई का मान ये हो जाएगा, यानी टू एक्स माइनस वन को ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं। फिर माइनस से गुना कीजिएगा तो माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा, और यहाँ पे देखिए एक एक्स एक एक्स टू एक्स हो जाएगा, फिर माइनस वन हो जाएगा, फिर ये टू एक्स माइनस वन को ऐसे हम लिख सकते हैं कि नहीं, कहिए कि हाँ लिख सकते हैं। तो देखिए यानी ऊपर वाले को हम ऐसे लिख सकते हैं और नीचे वाले को one plus x minus x square है ना, तो इसे हम ऐसे लिख सकते हैं one plus x into one minus x, ऐसे हम लिख सकते हैं इसे। तो देखिए tan inverse x minus tan inverse y का सूत्र पर आ गया, तो tan inverse x minus tan inverse y का सूत्र क्या होता है, tan inverse x minus y बटा वन प्लस एक्स वाई होता है, जो एक्स वाई हो गया। ये सूत्र पर आ गया, इसे हल कीजिएगा तो इसका आंसर आपको निकल के चले, सब कट जाता है, ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए इसका भी आंसर ऑप्शन नंबर डी आ जाएगा। इसे थोड़ा सा लॉन्ग में बनेगा, लेकिन जब कॉपी पे सोल्यूशन कराएंगे तो इसका करा देंगे, ऑप्शन नंबर इसका डी निकल के आएगा, ठीक है। यानी सबका सोल्यूशन एक बार हम कर लिए हैं, ठीक है। उनचालीस हो गया, चालीस देखिए, पचास तक किसी तरह आपको बतला देते हैं, जीरो हो जाएगा, विषम आ गया, ठीक है। ये भी इसका सूत्र होता है, जैसे कि देखिए इसका सूत्र हो जाएगा, यानी इकतालीस नंबर जो प्रश्न है ना, इसका सूत्र होता है, इसमें हम एक काम भी कर सकते हैं, यहाँ पे दो से गुना कर दीजिए, दो से यहाँ पे नीचे दो से हम भाग कर देते हैं, और करेंगे तो ये सूत्र पर आ जाएगा वन बटा x root under x square minus one आ जाएगा, ठीक है, इंटू डी एक्स हो जाएगा। यानी देखिए इसका सूत्र पर ये सूत्र हो जाता है यहाँ पे आ सेक इनवर्स एक्स आ प्लस सी चाहे के जोड़ दीजिएगा, एक्स का, एक्स का मान टू हो जाएगा, ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। चलिए ये भी बयालीस नंबर जो है ना, ये सूत्र पर सूत्र है, ये दोनों में होता है, प्लस माइनस दोनों में होता है, लेकिन ये केवल माइनस वाला दिया है तो माइनस वाला आंसर होगा, ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। आपको यहाँ पे थोड़ा सा खांसी नहीं हुआ रहता ना तो बेहतरीन तरीका से बतलाते हैं। साइन का देखिए, साइन का होता है माइनस कॉस एक्स होता है, जो एक्स के स्थान पे ये टू एक्स है तो टू एक्स हो जाएगा, एक्स के साथ जो भी गुणांक लगा है, जो भी कांस्टेंट है उससे आप कीजिए नीचे गुना कर दीजिए, यानी नीचे भाग कर दीजिए। देखिए एक तरीका आपको बतलाए है ना कि जब भी अगर इंटीग्रेशन का प्रश्न रहेगा और जो एक्स के साथ जो भी कांस्टेंट लगा रहेगा उससे भाग किया जाता है, अवकलन का रहेगा तो उसे आगे गुना किया जाता है। और इसका लिमिट जीरो से फाइव बटा फोर है तो जीरो से फाइव बटा फोर रहने दीजिए। एक्स के स्थान पे आप एक्स के स्थान पे ऊपर वाला मान रखिएगा, फिर माइनस का चिन्ह देके नीचे वाला लिमिट रखिएगा, हल कीजिएगा, इसका आंसर ऑप्शन नंबर अस्सी निकल के चलाएगा। चलिए यहाँ पे देखिए चौवालीस नंबर प्रश्न देखिए, एक माइनस में है एक प्लस में है, और ये अभी बोले हैं ना कि टेन हो या एक्स हो या साइन हो, इसके पावर में देखिएगा अगर विषम संख्या रहेगा ना तो इस प्रकार के प्रश्न का आंसर जीरो होता है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। कहिए कि हाँ बड़का आप कह रहे हैं तो हई थोड़े है, हई तो ये सम है, तो मेरे भाई अभी आपको शुरू में बोले हैं ना इस प्रकार के प्रश्न का आंसर निन्यानवे परसेंट इस प्रकार के केस जब बनता है ना, यहाँ पे एक माइनस में हो एक प्लस में हो, अगर विषम संख्या आई है टेन हो या साइन हो या एक सौ जब आ जाता है तो यहाँ पे समो रहता है ना, तो इस प्रकार के प्रश्न का आंसर आज जीरो की ओर हम लोग टिक करते हैं, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए यहाँ पे देखिए पैंतालीस है, कुछ नहीं करना है, अवकल ये सम, समीकरण है ना, तो ये माइनस में है, इधर आएगा तो माइनस में इधर आएगा तो ये प्लस में हो जाएगा, दोनों तरफ इंटीग्रेशन कर दीजिएगा, इसका आंसर आपको निकल के चल आएगा। छियालीस है, वन माइनस वाई स्क्वायर से भाग कर दीजिएगा दोनों तरफ, इसका आंसर आपको निकल के चल आएगा। छियालीस हो गया। सैंतालीस देखिए, एन कुछ नहीं करना है, गुना कर देना है, रो से कॉलम में बारी बारी से कर दीजिएगा, इसका आंसर आपको निकल के चल आएगा। यानी देखिए बतलाए थे कि नहीं, ट्रिक आप सबको सिखाए थे कि नहीं, दो तीन गो तो तरीका आप सबको सिखाए थे। यानी दो क्रॉस दो का जब भी मैट्रिक्स रहे या तीन क्रॉस तीन का जब भी मैट्रिक्स रहे, तो यहाँ पे देखिए ये वाले को ट्रिक आपको सिखला देते हैं। देखिए आ तीन है जीरो है तो यहाँ पे तीन लीजिए, यहाँ पे जीरो ऊपर लीजिए, तीन तीन नौ हो जाएगा, फिर ये छत्री अठारह हो जाएगा, और प्लस ये जीरो जीरो माइनस नौ आठ, ऑप्शन सी की ओर जाएंगे, ठीक है। नहीं तो रो से कॉलम में बारी बारी से गुना कर लीजिएगा, इसका आंसर निकल के चल आएगा। ट्रिक भी आप सबको सिखाए थे, इस चैनल के साथ आप जुड़िए ना, बेहतरीन बेहतरीन और ट्रिक आपको अभी सिखाने वाले हैं जो पचासों ऑब्जेक्टिव प्रश्न को और बहुत ही इजिली तरीका से आप अपने बोर्ड एग्जाम में हल करके चलाइएगा। बेहतरीन बेहतरीन ट्रिक आपको सिखाने वाले हैं। देखिए इसका एक बार और आपको सोल्यूशन कराएंगे बेहतरीन तरीका से, ये सभी प्रश्न का सोल्यूशन एक बार लाइव आकर, नहीं तो बोर्ड पे लाइन से आपको सोल्यूशन कराएंगे। अभी आप थोड़ा सा सोचे सोचे कि अभी खांसी नहीं आएगा तो ये सोल्यूशन कराइए देंगे बेहतरीन तरीका से, लेकिन <clears throat> इतना ही में थोड़ा सा देखिए गुना कैसे किया जाता है। जब ये दो क्रॉस दो का मैट्रिक्स है, ये भी आ, दो, यहाँ पे देखिए सबसे पहले ये क क्रॉस क का मैट्रिक्स है, तो दो क्रॉस दो का है, ये कितना का है, तो ये एक गुने दो का है। आ गुना कब किया जाता है, पहिल का मैट्रिक्स के ये आ, ये कॉलम और दूसरा का मैट्रिक्स के ये रो बराबर रहेगा तभी गुना करते हैं, लेकिन ये दो है एक है तो गुण गुणन संभव नहीं है, ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा। बोले इसमें अब बारी बारी से आप गुना कर लीजिएगा कि नहीं, ये बारी बारी इसमें गुना कर लीजिएगा, इसका आंसर आपको निकल के चलेगा। इसमें भी आपको बताइए सब गुना करने वाला है, बेहतरीन तो तरीका आपको सिखाए थे। चलिए ये सब गुना करने वाला है, ये सब आप गुना कर लीजिएगा। <laughs> बोले इस सब में कोनो दिक्कत होगा क्या आपको गुना करने में? अब बोले इस प्रकार के प्रश्न को बनाने के लिए ट्रिक आपको सिखाए थे कि नहीं कि सहखंडज अवयव कैसे निकाला जाता है, ये दोनों को यहाँ से ये विकर्ण को चेंज कर दीजिएगा, बस यहाँ केवल माइनस का चिन्ह बदल दीजिएगा, यानी सात के जगह पे चार आ जाएगा, चार के जगह पे सात आ जाएगा, यहाँ पे माइनस कर दीजिएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। बोलिए अब इसमें जितना है ना, बोलिए कल ही ये, ये ट्रिक आपको सिखाए थे सारणी का मान ज्ञात करने के लिए। अवयव का यहाँ पे अवयव दे दिया जाएगा, इसका व्युत्क्रम बोलिए, सब का ट्रिक आपको सिखाए थे कि नहीं, ये भी आपको बोलिए, ये प्रश्न बोले सेम प्रश्न आपको बताए थे कि एकाएकी और फलन की संख्या कैसे निकाला जाता है, ये भी आपको ट्रिक सिखाए थे। यानी एक दो दिन हो रहा है जो आप सबको ये वीडियो बतलाइबे किए थे कि अभिलंब की दिक अनुपात, ये दिक के अनुपात कैसे निकाला जाता है, ये मैट गुना कर लेना है। इसमें निम्नलिखित किस बिंदु से गुजरती है। एक देखिए एक काम करते हैं, पचास को प्रश्न का अभी आपको सोल्यूशन बतलाए ना, यानी और पचास को बताने में हमें ज़्यादा समय नहीं लगेगा। एक काम करते हैं, दूसरा का वीडियो में मेरे भाई ये लाइन से फिर से एक बार सभी का सोल्यूशन आपको बेहतरीन तरीका से आप सबको ला देंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। थोड़ा सा तबीयत डाउन होने के कारण, खांसी होने के कारण ये बोलने पे ना ज़्यादा खांसी आ जा रहा है, ठीक है। चलिए मिलते हैं फिर आप सबसे अगले वीडियो में।